हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope you guys are doing absolutely amazing. स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite YouTube channel english by taniya sharma पे। मेरा नाम Taniya Sharma है और मैं इस चैनल पर दिलो जान से क्लास टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों को इंग्लिश पढ़ाती हूँ। सो यार, बहुत दिनों से बच्चे मुझे बोल रहे थे कि मैम class 12th के लिए प्लीज हमें Time-table बता दो और ये भी बता दो कि आप इंग्लिश की जो क्लासेस हैं वो कब कब लाइव इस चैनल पर लेने वाले हो, कैसे कैसे पूरा, अ, सिस्टम चलने वाला है ताकि हमसे एक भी क्लास मिस ना हो। कुछ दिनों पहले मैंने एक लाइव क्लास लिया था class 12th के लिए, जिसमें मैंने आपको पूरे साल का एक रोड मैप दिया था कि आप बच्चे किस तरीके से पढ़ाई कर सकते हो और साथ ही साथ मैं आपकी किस तरीके से मदद करूँगी इस पूरी जर्नी में। अगर आप बच्चों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो कोई बात नहीं, आज इस वीडियो में मैं जो बोलने वाली हूँ वो समझ लेना, टाइम मिले तो उस वीडियो को भी देख लेना, प्लेलिस्ट में भी मिल जाएगा और मैं पिन भी कर दूँगी या तो कमेंट सेक्शन में उसका लिंक, ठीक है जी। चलो तो प्लीज इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, बिकॉज मुझसे लिखवा लो, ये वीडियो बहुत बहुत ज्यादा बेस्ट होने वाला है आपके लिए और अगर आपने इसको अभी नहीं देखा, बाद में देखा तो आप खुद ही रिग्रेट करोगे। तो फटाफट से मैं काम की बात पे आती हूँ। class 12th के लिए Time-table मैं आप लोगों को यहाँ पर बताने वाली हूँ। class 12th में बोर्ड एग्जाम्स होते हैं, ये आप सबको पता है, और क्लास इलेवेंथ की तरह हल्के में हमें इस क्लास को नहीं लेना होता है, बिकॉज ये class one of the most important class होती है आपकी स्कूल जर्नी की। अब यहाँ पर मैं सबसे पहले किसी और सब्जेक्ट की बात करने से पहले अपने सब्जेक्ट की बात करूँगी, इंग्लिश की। यार देखो, एक Time-table जो होता है ना, जैसे स्कूल में Time-table होता है कि मंडे को इस पीरियड के बाद ये होगा, ये होगा, ये होगा, ये होगा, ये होगा, वैसे ही एक Time-table हमें अपनी लाइफ में भी मेंटेन करना पड़ता है। बट एक Time-table लाखों बच्चे फॉलो करें ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि हम सब बच्चों अलग-अलग घरों में रहते रहते हैं, हमारी जिंदगी अलग-अलग है, राइट। तो इसीलिए हर बच्चा अपने टाइम के अकॉर्डिंग ही Time-table बनाता है। बट वो कैसे बनाना है, क्या करना है, ये मैं आपको बताने वाली हूँ। शुरुआत में इंग्लिश से करने वाली हूँ क्योंकि इंग्लिश आपको पूरा साल मैं पढ़ाने वाली हूँ। यार देखो, सबसे पहले तो अगर आप लोग अभी-अभी, अ, आए हो, आपको कुछ खबर नहीं है तो मैं आपको बता दूँ, इंग्लिश का जो पेपर होता है आपका ट्वेल्थ क्लास में, उसमें ग्रामर नहीं होगी। रीडिंग सेक्शन आएगा आपके कितने नंबर का, 22 नंबर का टोटल, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है class 12th में रीडिंग सेक्शन। राइटिंग सेक्शन आपका 18 नंबर का आएगा, जिसमें बहुत सारे टॉपिक्स जैसे कि आप देख सकते हो, नोटिस हो गया, फॉर्मल इनफॉर्मल इनविटेशन हो गया, लेटर हो गया, रिपोर्ट हो गया, आर्टिकल हो गया, इस टाइप से आपसे टॉपिक्स पूछे जाएँगे। लिटरेचर जो है आपकी बचे हुए 40 नंबर की होगी, यानी कि इन दोनों के अगर आप नंबर मिलाओगे तो ये हो गए 40, और जो लिटरेचर है वो अकेली ही आपकी 40 नंबर की है। ग्रामर यहाँ पर नहीं है तो थोड़ा सा आप लोग बच गए हो, but again equal number of effort हमें इन तीन सेक्शन में मारने पड़ेंगे। अब जब हमें पता चल गया कि ये तीन सेक्शन कितने नंबर के आ रहे हैं, तो हम लोग देख लेते हैं कि लिटरेचर जो इकलौता 40 नंबर अपने आप में स्टैंड कर रहा है उसमें अपने को क्या पढ़ना है। यार देखो, आपके पास दो बुक्स होंगी, फ्लेमिंगो और विस्तास, ठीक है, दो बुक्स है, आपको भी पता है, इलेवेंथ में भी थी, टेंथ में भी दो बुक्स थी, तो कोई नई बात नहीं है आपके लिए, ठीक है।
एक मेन बुक है, एक सप्लीमेंट्री बुक है। तो फ्लेमिंगो आपकी मेन बुक के अंदर छह चैप्टर हैं और पाँच पोम्स हैं, जिनमें से एक पोम जो फ़र्स्ट पोम है आपकी माय मदर एट 66 वो मैं आपको करा भी चुकी हूँ और उसके क्वेश्चन आंसर वगैरह भी मैं आपको दे चुकी हूँ। कहाँ पर अभी थोड़ी सी देर में बताऊँगी, बने रहो वीडियो में। सो, यहाँ पे फ्लेमिंगो जो बुक नंबर वन है उसमें आपके छह चैप्टर है, पाँच कविताएँ हैं। विस्तार में जो सप्लीमेंट्री बुक है टोटल आपके सात चैप्टर हैं। ये मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे रही हूँ कि इंग्लिश में है क्या, और ऐसा ही ओवरव्यू आपको अपने हर सब्जेक्ट के लिए लेकर रखना है, लिख के रखना है कि हाँ भाई अगर हम कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, मैथ्स पढ़ रहे हैं, कुछ भी पढ़ रहे हैं, तो उसमें क्या क्या आएगा, कितने नंबर का आएगा, ठीक है, कौन कौन सी किताबें हैं, उन किताबों में कितने चैप्टर है, कौन कौन से चैप्टर है, ये आपको पता होना चाहिए। जब आपको लिटरेचर का पता चल गया तो अब मैं आपकी किस प्रकार से मदद करने वाली हूँ पहले मैं ये बता रही हूँ, फिर मैं आपके Time-table पर आऊँगी, ठीक है। अब मैम आपने इंग्लिश का हमें ये तो बता दिया, ये लिटरेचर है, ये रीडिंग है, राइटिंग है, बट हमें इस चैनल को हम क्यों सब्सक्राइब करें, इस चैनल से हम क्यों जुड़े रहें, हम आपके साथ क्यों जुड़े रहें, ये आप हमें बताओ, हम बाकी टीचर्स के साथ क्यों ना जुड़े रहें। यार सबसे पहले तो मैं आ, बिल्कुल ऑनेस्टली बताऊँगी, आपकी जिससे वाइब मैच हो आप उसके साथ जुड़े रहो, ठीक है। बहुत सारे यूट्यूब पे बहुत बढ़िया बढ़िया टीचर है class 12 english के, ठीक, कोई भी ऐसा नहीं है कि कोई छोटा है कोई बड़ा है, सब्सक्राइबर्स में फर्क हो सकता है बट सारे सारे जो बंदे हैं वो बढ़िया पढ़ाते हैं। अब आप देखो कि आपको किसका पढ़ाया हुआ समझ में आ रहा है, नंबर वन। दूसरी चीज समझ में आ भी रहा है तो क्या उस चैनल पे पूरा कंटेंट अवेलेबल है, क्योंकि एज अ स्टूडेंट ये चीज बहुत दिक्कत देती है कि आपने दो चैप्टर पढ़ लिए, तीसरा चैप्टर टीचर अपलोड ही नहीं कर रहा है, चौथा अपलोड ही नहीं कर रहा, डायरेक्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करा रहा है। और मैं अपने लास्ट ईयर के एक्सपीरियंस से आपको बता सकती हूँ कि मैंने खुद ने ऐसे बहुत सारे टीचर्स देखे हैं, वो उनके कुछ भी रीजन हो सकते हैं ना कंसिस्टेंसी मेंटेन करने के यूट्यूब पे, बट बहुत सारे ऐसे टीचर जिन्होंने पूरा साल नहीं पढ़ाया और लास्ट में आके वो मैराथन्स ले रहे हैं, ठीक है। मैराथन्स में भी क्या कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करा रहे हैं। तो आप ये देखो कि पूरा साल आपका साथ कौन देने वाला है, है ना, क्योंकि आपकी भी मेहनत है साथ में हमारी भी मेहनत है, तो पूरा साल हम भी मेहनत कर रहे हैं तो एंड में फल भी मिलना चाहिए। सो, वैसे ही आप दो चीजें देख लो, एक तो आपकी वाइब किससे मैच हो रही है और दूसरा कि क्या वो टीचर पूरे साल आपको कंटेंट देने वाला है। अब मैं क्या देने वाली हूँ मैं वो बता देती हूँ। सबसे पहले हर एक चैप्टर का वन शॉट आपको मेरी साइड से मिलेगा मेरे यूट्यूब चैनल पे। हर चैप्टर आपको वन शॉट में एक ना एक बार जरूर मिलेगा। पूरे साल में एक से ज्यादा बार मैं आपको चैप्टर पढ़ाने वाली हूँ, यानी कि ऐसा नहीं है कि मैम ने एक बार ही वन शॉट पढ़ा दिया तो मैम उसके बाद हमें कुछ पढ़ाएँगी ही नहीं। नहीं, मैं आपको एक चैप्टर को तीन से चार बार इस चैनल पे पढ़ाने वाली हूँ ताकि आपके दिमाग में एकदम घुस जाए। और अगर जो बच्चे मुझसे टेंथ और इलेवेंथ से कनेक्टेड है उन्हें बहुत अच्छे से पता होगा कि मैं ऐसे ही पढ़ाती हूँ। सो आपको वन शॉट मेरे चैनल पे जरूर मिलेगा, यानी कि एक ही बार में पूरा चैप्टर, आपको अलग-अलग पार्ट के लिए धक्के नहीं खाने पड़ेंगे। कई बार बहुत सारे चैप्टर बड़े भी होते हैं, है ना, तो अपन उसको पार्ट में भी पढ़ा देते हैं और थंबनेल पे वन शॉट लिख देते हैं, ऐसा होता है।
बट मैं आपको यहाँ पे वन शॉट दूंगी, हो सकता है एक बार वन शॉट करा दूं, दूसरी बार पार्ट्स में पढ़ा दूं, तीसरी बार फिर वन शॉट, बट दूंगी, ठीक है। तो वन शॉट में पूरा आपका लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करूंगी, खाली समरी नहीं पढ़ाऊंगी, लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशंस होगा, चाहे वो आपका कोई भी चैप्टर हो या आपकी कोई कविता हो, कोई भी कविता है तो उसकी लिटरेरी डिवाइसेस, उसकी थीम, ये सब भी आपको मैं यहाँ पर बताने वाली हूँ। पूरा एक ऐसा सॉलिड लेक्चर आपको मेरी साइड से मिलेगा जिसमें सारी चीजें इंक्लूडेड होंगी। और मैं ये बातें हवा में नहीं बोल रही हूँ, आप मेरे चैनल पे बाकी टेंथ और इलेवेंथ की क्लासेस देख सकते हो कि किस तरीके से मैं बच्चों को पढ़ाते हुए आई हूँ। नेक्स्ट, जब आप ये कर लेते हो, है ना, अब अगर आप अपना सेल्फ स्टडी भी कर रहे हो तो आप सबसे पहले चैप्टर पढ़ोगे, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप होगा आपका क्वेश्चन आंसर्स का। तो बच्चे को धक्के ना खाने पड़े इसलिए क्वेश्चन आंसर्स में दो टाइप के क्वेश्चन आंसर आते हैं, एक आता है एनसीईआरटी, एक आता है क्योंकि ट्वेल्थ बोर्ड है तो पीवाईक्यू कि पिछले साल कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पूछे गए हैं। ये दोनों ही आपको मैं प्रोवाइड करने वाली हूँ, क्लास में भी, मेरे telegram चैनल पर भी और इंस्टा पर भी स्टोरी लगा दूंगी, ठीक है। तो यानी कि डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में ही पहला पहला लिंक है, telegram ज्वाइन कर लो, इंस्टा ज्वाइन कर लो, दोनों चीजें ज्वाइन कर लो ताकि आपको फ्री में जो कंटेंट है ना वो मिलता रहे, ठीक है। फ्री में जो नोट्स है वो आपको मिलते रहे। तो यहाँ से आपका क्वेश्चन आंसर वाला खेल भी हो जाएगा। आपको इसके अलावा और कोई क्वेश्चन आंसर्स ढूंढने की, धक्के खाने की, प्रीवियस ईयर में बुकें छांटने की, है ना, इसमें कोई आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। ऑल राइट, तो अब जब ये दोनों चीजें हो गई, लिटरेचर आपका मैं पूरा कंप्लीट करा दूंगी, है ना, क्वेश्चन आंसर्स भी हो गए, एक्सप्लेनेशंस भी हो गई। अब आता है रीडिंग और राइटिंग। अब आपको भी पता है ये दोनों सेक्शन ऐसे हैं जिनमें प्रैक्टिस की बहुत ज्यादा जरूरत है, है ना। इसमें कोई जादू मंत्र नहीं है, इसमें कोई आ, मतलब कुछ भी नहीं है ऐसा जो मैं आपको पिला दूं और आप कर पाओ, राइट। तो इसमें प्रैक्टिस, प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस। बच्चे बोलते हैं मैम रीडिंग सेक्शन सॉल्व नहीं हो पाता है। जब तक आप खुद से प्रैक्टिस नहीं करेंगे नहीं होगा सॉल्व। हो सकता है पहली बार में ना हो, चार बार में ना हो, दस बार में ना हो, बट बीस बार में होगा। और अभी हमारे पास इतना टाइम है कि हम बीस बार प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो रीडिंग और राइटिंग दोनों का ही मैं आपको यूट्यूब पे फॉर्मेट समझाऊंगी, यूट्यूब पे इनकी बाकायदा क्लासेस लगेंगी और सिर्फ पेपर टाइम पे व्यूज के लिए नहीं, पूरा साल क्लासेस लगेंगी, ठीक है। एंड telegram चैनल पे आपको मेरी साइड से क्वेश्चंस भी मिलते रहेंगे, ठीक है, कि मैंने आपको यहाँ पे पढ़ा दिया, एक सॉल्व करा दिया, मैंने आपको होमवर्क के लिए अपने टेलीग्राम पे क्वेश्चन भी दे दिए कि बच्चों यहाँ से आपको अपनी प्रैक्टिस भी करनी है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे आलस खा जाते हैं कि क्लास तो अटेंड कर लेंगे बट प्रैक्टिस के नाम पे आलस खा, कौन ढूंढेगा, कौन गूगल खोलेगा, तो वो काम भी मैं आपके लिए यहाँ पर आपको करके देने वाली हूँ। ऐसे ही राइटिंग में भी आपका जो कॉन्सेप्ट है, फॉर्मेट है, क्वेश्चन है, ये सब आपको मेरे यूट्यूब और टेलीग्राम पे मिलने वाला है। अब जब आपका पूरा सिलेबस मैं पूरे साल में दो से तीन बार रिवाइज करा दूंगी तो प्री बोर्ड के टाइम पर और बोर्ड के टाइम पर आपको इन सब का रिवीजन तो मिलेगा ही, क्रैश कोर्स तो मिलेगा ही, साथ ही साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मिलेंगे, जैसे कि मैं इलेवेंथ और टेंथ में भी दिए थे और वो वीडियो पे काफी अच्छे व्यूज भी आए हैं, बच्चों को पसंद भी आई है।
ये वो वाले क्वेश्चंस होते हैं जो मैं काफी रिसर्च करने के बाद आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ कि इंपॉर्टेंट क्या है चैप्टर का एक एक क्वेश्चन। इसके अलावा मेरे बच्चों को कुछ और देखने की जरूरत नहीं पड़ती, तो ये भी आपको मिलेगा। अब यूट्यूब पे ऐसी बहुत सारी क्लासेस होंगी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के नाम पे खेल रहे होंगे, बट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के नाम पे नहीं तो वो आपको दो चैप्टर, चार चैप्टर, छह चैप्टर के करा देंगे, क्योंकि ट्रस्ट मी टेंथ में सबसे ज्यादा चैप्टर्स है, ये बात आपको भी पता है, आप लोग टेंथ कर कर आए हो, राइट। पूरे टेंथ के चैप्टर्स का एक खट्टे वीडियो बनाने के लिए मुझे तीन घंटे लग गए थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन खड़े होकर समझाया था। तो टाइम और एनर्जी बहुत जाता है, इसलिए बहुत सारे लोग आपको खाली दो चैप्टर, छह चैप्टर, खाली पोएट्री ऐसे क्वेश्चन आंसर्स दे देंगे, बट यहाँ पर आपको मेरी साइड से फुल सिलेबस के क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे। साथ ही साथ वक्त आने पे आपको सैंपल पेपर्स की प्रैक्टिस भी इस चैनल पर मिलने वाली है। टेंथ में भी कराई थी, इलेवेंथ में भी कराई थी, चाहो तो देख लो, वीडियोस पड़ी हैं। तो ये पूरा का पूरा स्लाइड इस बात की गारंटी है कि आपको ये सारा मटेरियल मेरे एंड से english by Taniya Sharma channel से आपको मिलने वाला है। तो प्लीज अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, क्लासेस को मिस मत करो। अब मैम ये सब तो आप देने वाले हो, आपने हमें बता दिया, और इन सब की स्लाइड्स भी आप टेलीग्राम पे अपने को दे दोगे, है ना, ये सब आपने हमें बता दिया, बट क्लासेस अभी के लिए होंगी कब? तो अप्रैल ये वाला जो महीना है इसमें आपकी क्लासेस का टाइमिंग ये रहने वाला है। वेंसडे को आठ बजे आपकी क्लास रहने वाली है और संडे को इन दोनों में से किसी भी एक टाइम पर अपन आपकी क्लास रख सकते हैं। अगर आप लोग बोलोगे मैम सुबह रख लो तो साढ़े ग्यारह बजे का टाइम सही है, रात में बोलोगे तो वही सेम टाइम आठ बजे, ताकि बच्चों को कंफ्यूजन भी ना हो। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, अपने लगा लो उस पे स्टडी टेबल पे, या तो आप नोटिफिकेशन ऑन कर लो ताकि जब भी क्लास हो आप पे नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और ये टाइमिंग्स अभी अप्रैल के लिए ही है, क्योंकि जैसे जैसे अभी आपका you know सेशन आगे बढ़ेगा तो आपकी जो नंबर ऑफ क्लासेस है वो भी मैं बढ़ा दूंगी, बट आपके पास बाकी भी सब्जेक्ट है तो इसलिए मैं रोजाना क्लास नहीं रख सकती कि आप इंग्लिश में ही अपना पूरा टाइम व्यतीत कर दो, है ना। इंग्लिश भी जरूरी है, इसलिए हफ्ते में दो ही क्लास रखा है, उसमें से भी एक संडे को ही रखा है ताकि आप सब बच्चे आ पाओ। ठीक है बच्चों, तो प्लीज ये टाइमिंग्स को आप लोग नोट डाउन कर लो। तो I guess English से रिलेटेड जो भी दिक्कत है वो आपकी पूरी तरीके से मेरे एंड से सॉर्टेड है। मैं गारंटी देती हूँ, अगर आप लोग मुझसे जुड़े हुए हो, अगर आप लोग मेरी प्लेलिस्ट जो मैं ट्वेल्थ के लिए वीडियोस ला रही हूँ, एक एक वीडियो अपडेटेड हो, एक एक वीडियो देख रहे हो, तो मैं भी यहीं खड़ी हूँ, आप भी अपने घरों पे बैठे हो, आपको नंबर लाने से कोई नहीं रोक सकता। अब सब लोग ऐसे ही बोलते हैं, बट मेरे पास पढ़ा मैं काफी सालों से रही हूँ, चैनल मैंने अभी ही शुरू करा है थोड़े टाइम पहले, बट उससे पहले मैं बहुत you know एक कंपनी में भी पढ़ा रही थी, ऑफलाइन भी पढ़ाती थी, तो मेरे पास काफी साल का एक्सपीरियंस है। साथ ही साथ मैंने काफी बच्चों को पढ़ाया भी है ना, मैराथन्स भी लिए हैं, तो मेरे को पता है कि मैं कर सकती हूँ, इसलिए मैं आपसे वादा कर रही हूँ। ऑल राइट, अब आते हैं बाकी सब्जेक्ट्स पे। तो यार देखो, जैसे मैंने आपके लिए इंग्लिश का टाइम टेबल बनाया, बाकी सब्जेक्ट्स अब हर बच्चे का, हर बच्चे के पास you know किसी के पास साइंस कॉमर्स आर्ट्स होगा तो मैं सबके लिए टाइम टेबल तो नहीं बना सकती, राइट। बट हाँ, मैं आपको कुछ लिस्ट दे सकती हूँ जिससे आप अपना टाइम टेबल जरूर बना सको। कैसे? देखो, पहले तो आप अपना टाइम जो आपका फ्री है वो वाला निकालो। आप बोलोगे मैम फ्री टाइम ही नहीं है, ऐसा नहीं होता, ठीक है। दिन में 24 घंटे हैं, उसमें से 6-7 घंटे आप स्कूल निकाल दो, या अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, डमी स्कूल से हो तो 6-7 घंटे उसके लिए निकाल दो, ठीक है। अपने सोने के लिए 6-7 घंटे निकाल दो, खाने पीने के लिए निकाल दो, उसके बाद भी 4 से 5 घंटे आपके पास हाथ में बचते हैं, अगर आप वेस्ट ना करो इधर उधर इधर उधर। तो आप पहले वो वाला टाइम निकालो। हर बच्चे का रूटीन अलग है, तो आप एक लिस्ट बनाओ, आप देखो आप दिन भर में क्या करते हो और उसमें से आपका जो फ्री टाइम है वो आप निकालो कि मेरे पास 5 आवर्स बचते हैं या मेरे पास 4 आवर्स है, मेरे पास 3 आवर्स है, कितने आवर्स है मेरे पास। उसके बाद आप अपने सब्जेक्ट की एक लिस्ट बनाओ कि भाई मेरे पास मेरा ये ये सब्जेक्ट है, इंग्लिश है, हिस्ट्री है, ये है, फलाना है, और उन सब्जेक्ट्स के फिर सिलेबस की एक लिस्ट बनाओ ताकि आपके आगे चीजें रहें। जब भी हमारे दिमाग में चीजें रहती हैं, हम इंप्लीमेंट नहीं कर पाते, तब बिल्कुल दिमाग की खिचड़ी बन जाती है, ठीक है। हमें समझ नहीं आता हम क्या पढ़े क्या नहीं। आपके पास लिस्ट रहेगी सब्जेक्ट्स की, लिस्ट रहेगी सिलेबस की, आपको पता होगा आप क्या क्या कर रहे हो, क्या क्या नहीं कर रहे हो, ठीक है। अब सबसे पहले अगर आप स्कूल जा रहे हो तो प्लीज पे अटेंशन, स्कूल में क्या हो रहा है। कोचिंग देखो, लाइव क्लास कोचिंग दो दो करने का कोई पॉइंट है नहीं, तब भी आप कर रहे हो तो प्लीज आप अटेंशन दो क्लास में। जैसे अगर मैं इंग्लिश पढ़ा रही हूँ तो प्लीज लाइव चैट छोड़कर अटेंशन दो, मैम क्या पढ़ा रही है। अगर आपने यहीं से अपना 50-60% समझ लिया तो आप जब सेल्फ स्टडी करने बैठोगे ना तब आपको कम टाइम लगेगा। आप ये तो मानते हो कि सेल्फ स्टडी के बिना कुछ नहीं है जीवन में, यानी कि अगर आप खुद से नहीं पढ़ रहे हो ना तो फिर कोई मकसद, मतलब कोई मतलब ही नहीं है, कोई मकसद ही नहीं है आपके पढ़ने का। तो यानी कि अगर आपके स्कूल में कुछ हो रहा है, आप स्कूल नहीं जाते, कोचिंग में कुछ हो रहा है, कोचिंग नहीं जाते, लाइव क्लास से पढ़ रहे हो, उसमें कुछ पढ़ाया जा रहा है, पे अटेंशन और उसके शॉर्ट शॉर्ट नोट साथ साथ बनाते चलो, ताकि जब सेल्फ स्टडी करना तो पूरा जीरो से ना शुरू करना पड़े, पता हो कि मैम ने 60% तो पढ़ा रखा है, अपने को बस याद करना है, रिवाइज करना है, ठीक है। समझ में आया? तो फ्री टाइम निकल गया, लिस्ट बन गई सिलेबस की। अब अपने को क्या करना है, प्रायोरिटाइज करना, ठीक है। कैसे प्रायोरिटाइज करना है कि आपका कौन सा सब्जेक्ट वीक है और कौन सा आपका सब्जेक्ट इजी है, आपको बढ़िया लगता है। आप प्रायोरिटाइज करो, जो वीक है उसको ज्यादा टाइम दो शुरुआती तौर पे, जो आराम से हो जाता है उसे थोड़ा कम टाइम दो, पर पूरा इग्नोर मत करो। अगर लग रहा है इंग्लिश आराम से हो जाता है तो जो मैंने क्लासेस रखी है बस उसमें आओ और एक बार रिविजन कर लो, ज्यादा फोकस मतलब ज्यादा टाइम अभी नहीं देना। अगर आपको लग रहा है नहीं यार इंग्लिश कमजोर है, बाकी कोई आसान हो जाता है, तो इंग्लिश पे ज्यादा ध्यान देना है। तो ऐसे ही आपको क्या करना है, पूरे हफ्ते में ऐसे पूरा मंडे ट्यूसडे वेंसडे थर्सडे करके अपना लिस्ट बनाओ।
और हर दिन दो सब्जेक्ट तो रिवाइज करोगे, ये आप अपना ठान लो, ठीक है। अब जैसे कि मान लो पहले दिन मान लो किसी बच्चे पे ह्यूमैनिटीज, मैं सिर्फ एग्जाम्पल दे रही हूँ, पहले दिन उसने रख लिया अपना हिस्ट्री और इंग्लिश, फिर आप अपना ट्यूसडे को रख लो अपना कोई भी और सब्जेक्ट, जैसे कि मान लो आपने रख लिया अपना पॉल साइंस और इकोनॉमिक्स, है ना, ऐसा कुछ रख लो। अब वेंसडे को आप दोबारा अपना हिस्ट्री और इंग्लिश रख सकते हो, थर्सडे को आप कुछ और रख लो अपना ज्योग्राफी। इस तरीके से आपको जैसा सही लगे आप उस हिसाब से एक दिन में दो सब्जेक्ट रिवाइज करने हैं। अब सब्जेक्ट में भी क्या रिवाइज करना है, जो आपके स्कूल में हो रहा है उससे हमेशा एक कदम आगे, ठीक है। मान लो अब जैसे मैंने बोला यहाँ पर मैंने आपको क्लासेस दिखाई वेंसडे और संडे, तो आप अपने इस शेड्यूल में ना केवल और केवल वेंसडे और संडे को इंग्लिश रख लो। ये देखो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पर पूरा ही लिख देती हूँ कि भाई ये मंडे हो गया, ट्यूसडे हो गया, वेंसडे हो गया, थर्सडे हो गया, फ्राइडे हो गया, सैटरडे हो गया, संडे हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करना है, वेंसडे को इंग्लिश कर दो, संडे को इंग्लिश कर दो, दो जगह अब आपने देख लिया कि भाई दो जगह इंग्लिश तो हो ही गई, जब मैम पढ़ाएगी तब हम पढ़ लेंगे और इसी के साथ में और अपना हाफ एन आवर देके हम अपने क्वेश्चन आंसर्स वगैरह को रिवाइज कर लेंगे। अब आप क्या करो, इसके साथ और कोई सब्जेक्ट रख लो अपना, मान लो इन दोनों दिन आपने हिस्ट्री रख दिया, अब आपके पास इतने दिन बचते हैं, अब यहाँ पर ज्योग्राफी रख दो, पॉल साइंस रख दो, अब मंडे पढ़ लिया तो ट्यूसडे छोड़ दो, थर्सडे को फिर ज्योग्राफी पॉल साइंस रख दो। इस तरीके से अपना एक Time-table आपको बनाना है, प्रायोरिटाइज करना है। एक तो वीक सब्जेक्ट को रखना है और एक थोड़ा आसान सब्जेक्ट जो आपसे हो जाता है वो रखना है। और जितना आपकी स्कूल टीचर चल रही है उससे दो कदम आगे चलना है। अगर आप आज एक चैप्टर ले रहे हो, आपको लग रहा है चैप्टर बहुत बड़ा है, आप उसको दो पार्ट में बांट लो, ठीक है। आपका फर्स्ट चैप्टर है बहुत बड़ा, आप उसको दो पार्ट में बांट लो। मान लो आप कुछ भी पढ़ रहे हो, साइंस पढ़ रहे हो, एसएसटी पढ़ रहे हो, ठीक। अब दो पार्ट में जब आपने बांट लिया तो उसमें कुछ टॉपिक्स होंगे। मान लो चार टॉपिक्स आप आज करोगे और आपने बोला चार टॉपिक्स मैं, मान लो ज्योग्राफी के हैं, चार टॉपिक्स मैं आज करूंगा, नेक्स्ट में ज्योग्राफी थर्सडे का है तो नेक्स्ट चार टॉपिक मैं थर्सडे को करूंगा। तो अपने को गोल दो कि भाई ये चार टॉपिक तो देखो आज करके सोने ही हैं, ठीक है। इस तरीके से कि ये डेढ़ घंटा है, डेढ़ घंटे में चार टॉपिक पढ़ने हैं, सारी डिस्ट्रैक्शंस हटा दो, फोन हटा दो, टाइमर ऑन कर लो। टाइमर ऑन रहता है तो उससे अपने को पता चलता है कि हाँ यार अपने को क्या करना है। हर सब्जेक्ट के बीच में खुद को ब्रेक्स दो, बिकॉज ब्रेक बहुत जरूरी है। आप सोचो यार इकट्ठे बैठ के मैं पांच घंटे पढ़ लेता हूँ, तो ऐसा नहीं हो सकता, आपका दिमाग थक जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से अपना एक रूटीन आपको डेवलप करना है और ये फैक्टर्स Time-table बनाते हुए आपको रखने ही रखने हैं। अगर इस Time-table को आप फॉलो करते हो, आप खुद में एक महीने, इस महीने या एक दो हफ्ते में ही आप खुद में बहुत इंप्रूवमेंट देखोगे कि यार पहले जहां पर मैं प्रोकैस्टिनेट करता था, मैं चीजों को टालता था, मैं लेजी था, मैं you know potato की तरह पड़ा रहता था काउच पे, अब मैं क्या कर रहा हूँ, रियली अपने जीवन में कुछ प्रोडक्टिव कर रहा हूँ, ठीक है गाइस।
So that's it for today, that's it from my side. Please ये क्लास के जो टाइमिंग्स है इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, प्लीज इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि मैम हमको क्या-क्या कराने वाली है, ये सारी चीजें आपको इस चैनल पे मिलने वाली हैं। प्लीज चैनल से जुड़े रहिए, टेलीग्राम से आप लोग प्लीज जुड़े रहिए, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, मैं लिंक दे रही हूँ, कमेंट सेक्शन में पिन कर रही हूँ लिंक को, ठीक है। आप प्लीज इन सारी चीजों को ज्वाइन करके रखो, अपडेटेड रहो, कोई आपके घर नहीं आएगा बताने के भाई आज क्लास है, आपको खुद से याद रख के क्लासेस में आना है गाइस, ठीक है। So that's it from my side. I hope कि आपको, अ, मदद मिले इस वीडियो से। आई होप हमारी class 12 की जर्नी बहुत बेहतरीन रहे। कमेंट कर देना जो बच्चे क्लासेस में आ रहे हैं मेरे, अ, मेरे साथ, यू नो, अब आज तो ये वीडियो आ रही है बट I know कि कल संडे है, कल मैं आउट ऑफ, अ, टाउन हूँ तो मैं नहीं आ पाऊंगी, अ, कल की क्लास नहीं होगी, हम वेंसडे से क्लासेस को रिज्यूम करेंगे। हमारी ये जो क्लास है ना तब से रिज्यूम होगा। ऑल्सो रिकॉर्डेड वीडियो भी आपको चैनल पे मिलती रहेगी 12th से रिलेटेड, तो प्लीज उससे भी आप लोग अपडेटेड रहना। जैसे ये आज रिकॉर्डेड वीडियो आपको मिल रहा है ना, थोड़ी सी ड्यूरेशन की, राइट, कितने मिनट हो गए अपने को बोलते हुए, हाँ, तो ये जैसे 19 20 15 20 मिनट की वीडियो है वैसे आपको मिलती रहेगी चैनल पे, ठीक है जी। So that's it, thank you so much for, uh, today. I will see you guys in the classes. Bye bye, take care, love you. Comment जरूर कर देना कौन कौन बच्चा आ रहा है। Thank you.